Hello beautiful people, welcome to Lucknow Locals. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दो Stainless Steel के यूटेंसिल्स जो कि बहुत ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होने वाले हैं आपके डोमेस्टिक किचन में। देखिए, आजकल जिस हिसाब से Stainless Steel की डिमांड बढ़ती जा रही है तो उसमें कुकिंग यूटेंसिल्स को भी लेके कंपनी बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स कर रही है। यहाँ पे बात कर लेते हैं दो तरीके की कढ़ाइयों की। एक आती है आपकी वॉक। वॉक वाली जो कढ़ाई होती है ये डबल हैंडल में आती है, जिसमें एक हैंडल आपको लॉन्ग हैंडल मिलता है, एक शॉर्ट हैंडल मिलता है। और एक आपकी नॉर्मल कढ़ाई होती है जिसमें double side stay cool double handle मिलते हैं। तो चलिए इसके बारे में एक कंपैरेटिव रिव्यू करते हैं और आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से दोनों कढ़ाइयां दिखाते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं वॉक की। तो ये वॉक वाली कढ़ाई आती है आपकी, ये दोनों तरफ से एक हैंडल मिलेगा आपको, एक आपको मिलेगा लॉन्ग हैंडल, एक मिलेगा आपको शॉर्ट हैंडल। जरा इसका अपीयरेंस भी आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे आपको बड़ी क्लियर रिपेट्स मिल जाते हैं जो कि आपके कभी भी लूज नहीं होंगे। और यहाँ की बात करते हैं तो यहाँ पे भी वही सेम रिपेट्स मिल जाते हैं विद लॉन्ग शाफ्ट हैंडल। ये दोनों ही हैंडल स्टे कूल होते हैं, बट अगर लॉन्ग हैंडल होता है तो बहुत देर तक अगर कढ़ाई आपकी चढ़ी हुई है, कोई भी चीज़ कुक हो रही है, तो यहाँ पे आपको ये हेल्प करता है, बिल्कुल भी ये हीटअप नहीं होता है। और बात कर लेते हैं इसकी लिड की। तो ये लिड जो मिलती है आपको स्टे कूल लिड मिलती है। कभी भी अगर आप कुकिंग करते हैं तो ये वाली लिड का ये जो हैंडल होता है ये आपका हीटअप नहीं होता है। तो ये स्टे कूल लिड होती है। इसकी फिनिशिंग की बात करते हैं तो ये अंदर से मैट फिनिशिंग में आती है, बहुत ही क्लियर रिपीट्स के साथ, और ऊपर की तरफ ये होती है ग्लॉसी फिनिश। इसको जरा साइड में रखते हैं, फिर आपको प्रॉपरली इसकी वॉक दिखाते हैं। तो वॉक का जो शेप दिया हुआ है प्रॉपर कढ़ाई का शेप दिया हुआ है, अच्छी खासी डीपनेस के साथ है। अगर हम यहाँ पे बात कर लेते हैं रिपीट्स की तो बिल्कुल क्लियर रिपीट्स दी हुई है। क्लियर रिपीट्स देने का रीजन ये हो जाता है कि बहुत ही अच्छी तरीके से ये आपको क्लीन मिलेगी और इसको इजीली क्लीन कर सकते हैं। और यहाँ वाली भी रिपीट्स आपको बिल्कुल क्लियर और सेम सिमिलर रिपीट्स मिलती हैं। और यहाँ पे आपको मिल जाती है मैट फिनिशिंग जो कि आपकी कुकिंग सरफेस होता है 304 ग्रेड का। इसमें कोई भी कुकिंग रेसिपीज आप बनाएंगे तो बिल्कुल उसके ओरिजिनल टेस्ट में ही आपको कुकिंग एक्सपीरियंस मिलेगा। यहाँ पे बात कर लेते हैं गेज की, तो 2 से 2.5 mm का गेज मिल जाता है इसमें, जो कि कुकिंग के लिए बहुत ही स्पेशल और बहुत ही अच्छे माना जाता है। अब हम बात कर लेते हैं कैरी करने के लिए, तो ये चीज़ आप सिंगल हैंडल से कैरी कर सकते हैं जो कि बहुत ही बेहतरीन एक्सपीरियंस होगा, क्योंकि नॉर्मल कढ़ाइयाँ क्या होती हैं, हमें डबल साइड से कैरी करनी पड़ती हैं, बट अगर वॉक की बात करते हैं तो लोग इसीलिए प्रेफर करते हैं क्योंकि इसमें एक लॉन्ग शाफ्ट हैंडल होता है जिसको हम ईजिली कैरी कर सकते हैं। बात कर लेते हैं नीचे के बेस की, तो कंपनी आपको यहाँ पर Maxima की ब्रांडिंग देती है और 3.6 लीटर कैपेसिटी, 26 सेंटीमीटर। और यहाँ पे दो प्रिकॉशंस आपको दे देते हैं कि always use on low flame, do not dry heat. इन दोनों का ही मतलब हो जाता है कि इसको आप ड्राई हीट नहीं कर सकते, मतलब अगर आपका फूड मटेरियल रेडी है तो तुरंत तुरंत इसको रखिए, अच्छे से हीट हो जाएगा और तुरंत कुकिंग का अपना मजा लीजिए। और बात कर लेते हैं इसमें लो फ्लेम की, तो हमेशा याद रखिए अगर आपको Stainless Steel यूटेंसिल्स यूज़ करने हैं तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, Lucknow Locals का भी यही मंत्रा है कि अगर आप कभी भी Stainless Steel के यूटेंसिल्स यूज़ करते हैं तो उसको कभी भी हाई फ्लेम पे ना यूज़ करिए, हमेशा लो फ्लेम पे यूज़ करिए। अब बात कर लेते हैं इसकी कढ़ाई की, तो कढ़ाई भी सिमिलर कैपेसिटी में आती है, बस यहाँ पे डिफरेंस ये हो जाता है कि आपको दोनों तरफ के हैंडल्स जो मिलते हैं शॉर्ट हैंडल्स मिलते हैं, इसका बेनिफिट ये हो जाता है कि ये स्टैक करने में आपको आसानी होगी, और मगर ये आपको ये है कि कुकिंग के टाइम पे ये डबल हैंडल से ही आपको लिफ्ट अप करनी पड़ेगी। ये भी आ जाती है स्टे कूल हैंडल के साथ, सिमिलर फिनिश के साथ आती है, कोई डिफरेंस नहीं है दोनों की लिड्स में, और इनर सरफेस में भी कोई डिफरेंस नहीं है। सिर्फ एक चीज़ का इसमें ध्यान अलग जो डिफरेंस आता है वो ये होता है कि यहाँ पे जो रिपीट्स होती हैं वो एक तरफ की थोड़ी सी साइड में होती हैं और दोनों तरफ की भी आ, सेम डिस्टेंस में होती है। बल्कि इसमें क्या डिफरेंस था, इसमें जो ये वाला हैंडल की रिपीट्स थी वो थोड़ी सी क्लोज रिपीट्स थी, तो जिसका कोई बहुत ज़्यादा मतलब ये है कि मैटर नहीं करता है। और यहाँ पे आपको मिल जाता है 304 ग्रेड की स्टील का एक्सपीरियंस और Maxima ब्रांडिंग के साथ यहाँ पे दी हुई है, और ये भी 2.5 mm के आसपास की थिकनेस के साथ है। और वही सिमिलर आपको प्रिकॉशंस यहाँ मिल जाते हैं, same capacity, same diameter, made in India branding के साथ, जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। यहाँ पे कंपनी लिख के देती है 18 by 8 aluminium and stainless steel. देखिए ये जो तीन चीज़ें होती हैं, काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पे लिखा है 18 बाई 8, फिर लिखा है एल्यूमिनियम, फिर लिखा है Stainless Steel. देखिए ये तीन तरीके की लेयर्स हैं इस कढ़ाई में। जो 18 बाई 8 की लेयर होती है ये इनर सरफेस की होती है, जिसको हमने मैंने बताया था 304 ग्रेड। बीच में एल्यूमिनियम होता है और उसके नीचे आपको मिल जाता है Stainless Steel. Stainless Steel जो होता है वो 430 ग्रेड का स्टील होता है, जो कि गैस, इंडक्शन हीटर, सेरेमिक सब पे आप यूज कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं दोनों की वेट की। तो जरा हम लोग वेइंग मशीन ऑन कर लेते हैं। अब आपको मैं इसका वेट भी बता देता हूं। अगर हम बात करते हैं कढ़ाई की, तो कढ़ाई का वेट होता है 1.790 केजी, मतलब 1 केजी 790 ग्राम्स। और हम बात कर लेते हैं ज़रा वॉक की, तो वॉक जो लगती है मुझे लगता है थोड़ा, हाँ वॉक जो है वो है 1.730, मतलब ये समझिए कि कढ़ाई से हल्की है वॉक। कढ़ाई जो आपको मिल जाती है ये मिल जाती है थोड़ी सी हैवी, मतलब बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों के वेट में। दोनों का वेट में लगभग ये समझिए कि 50 ग्राम्स के आसपास का अंतर है, तो ऐसा कोई खास डिफरेंस नहीं है। और यूटिलिटी में यह है कि आपको जो बेहतर लगती है, जैसे कि अगर आपको लगना है लगता है कि आपको एक वॉक परचेज करनी चाहिए और परचेज करने की सोच रहे थे, क्योंकि उसमें काफ़ी लोग को ये बेनिफिट रहता है कि सिंगल हैंडल रहता है, लिफ्ट अप करना आसान रहता है, और अगर कढ़ाई की बात है तो कढ़ाई को स्टैक करना आसान रहता है, और आप डेली वेयर में जो आपकी आदत है वही उसी तरीके से आप यूज़ करना चाहते हैं, तो दोनों में से जो भी आप प्रेफर करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। दोनों की क्वालिटी आपको बहुत ही बेहतरीन मिलेगी और कंपनी की तरफ से पूरी तरीके से इसकी गारंटी भी मिलती है। तो जैसा आपको लगता है आप बताइएगा, कमेंट में करिएगा कि कौन सी कढ़ाई इंडियन किचन के लिए या डोमेस्टिक किचन के लिए बेनिफिट होती है। Thank you so much. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, अगर आपको ये यूटेंसिल्स पसंद आए हो, तो हमें जरूर सपोर्ट करिएगा, हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much, keep supporting us.